कि आपको किस तरह का स्मार्टपून खरीदना चाहिए या कि परचेस करना चाहिए उससे भी ज्यादा तो इस वीडियो में आपको यही बताओंगा करने से कुछ नहीं होता है तो प्लीज सबसक्काइब कर लेना और साथ Is That अगर आपको वीडियो उच्छा लगता है तो लाइक कर देना हो अपने किसी भी प्रैय्ट के साथ मैं आपको आगे से ज़ब आपको स्मार्टोन कितने तक क्लिए सब्सक्राइब के final तक कभी स्मार्टों मिल जाएगा 4 चौहफ लेकिन वह स्मार्ट स्मार्टफोन पड़ेगा शहजार के अंडर इसका स्मार्टफोन आपको पड़ेगा जो इसका स्पैसिटिकेसंस है चार जीवी रैम और चलता नहीं जैसे कि अगर आप स्मार्टफोन पर्चेस करते हैं यह स्मार्टफोन आपको लगवग मार्केट में ज्यादा लोग इसका यूज़ करते हैं और लोग इसको चलाते भी हैं अगर आप अगर 10,000 की प्राइज में कोई भी स्मार्टफोन पर्चेस कर रहे हैं अगर उसका रैम दो जीवी है और इंटरनल स्पेस 16 जीवी या 32 जीवी है तो कोई स्मार्टफोन लीने का कोई मतलब नहीं क्यूंकि आजकाल के ऐसे सॉप्वेयर लगवग कापी बड़े-बड़े हो वह मोबाइल पून उतना नहीं चलता और साथी साथ कैमरा की क्वाल्टी जैसे कि अगर आप कोई भी मोबाइल लेते हैं जैसे कि 10,000 की प्राइज में तो उसका कैमरा का प्राइज लगवग आपको 13 मेगा पिक्सल का देखने के मिलेगा और साथी साथ उसमें आपको जो ब हैं यहीं मिलेगा जैसे कि टेकर स्मार्ट्पॉन आप काफी बढ़िया होता है और उसको आप नुमेली चलाने के लिए ले सकते हैं वह सब कर सकते हैं वह स्बस्क्राइज के लिए लेकिन मैं इस समय जो बता रहा हूं 15,000 की रेंज में बता रहा हूं तो इस रेंज में अगर आप पर्चेस करेंगे जैसे कि टेकनो का का बड़ी है स्मार्फोन होता है तो इसमें जैसे कि बैट्टी का जो एमेच ज्यादा आपको मिलता है टेकनो में 7000 तक मिलता है अगर आप देखें लिए तो उसमें आपको 6000 mh का बैट्री मिलेगा बैक सैट का जो मेगापिक्सल है टैमरा वाला वह 64 मेगापिक्सल का है और जो फ्रंट का फेस वाला है वह 32 मेगापिक्सल का है आप सूर सकते हैं काफी होगा उसमें और उसमें 6GB इंटर्नल लेंग दे रहा है अगर आप लेते हैं तो आपको आप पर 8GB का RAM मिलता है और वहीं अगर आप जैसे कि 20,000 के प्राइल में लेना चाहते हैं कोई भी स्मार्टफोन तो मेरे खियार से आप गेमिंग के लिए ले रहे हैं उसमें ज्यादा आपको RAM चाहिए तो उसके लिए आपको IQ लेना रिल जाता है और साथ मोबाइल में ऑखेका से जो स्पेस्ट staid होता है सब्सक्राइक अगराप मोबाइल चला रहे हैं तो इसमें जब गेम क्याते हैं प्राइस में लेते हैं आपके लिए लगबग कापी बढ़ियां होगा और जैसे कि अगर आप उससे भी जैदा महांगा बस लेना चाहते हैं कोई भी स्मार्फोन तो भी आप ले सकते हैं उसमें भी आपको अच्छा कासा रैंड देखने को मिलेगा उससे तो स्मार्फोन काप सब्सक्राइब होता है कि या जरूरी होता है जो भी आप स्मार्फोन पर्चेस कर रहे हैं उसमें कौन सा ओयास है वो इंडाइड वर्जन किस पर बेजड है अलेवन पर या थार्टिंग पर अगर जैसे कि एट से नीचे होगा तो स्मार्टफोन लगब काप सुलो करेगा क सब्सक्राइब होते हैं जो जादा अप्डेटेड होते हैं इस समय कि जो होते हैं 11 और 13 जो मियू इंडाइड वर्जन रेट्मी का है जादा लेटेस्ट है तो सारे चीज़े काफी अच्छे से काम करते हैं और इसके अप्डेट भी काफी अच्छे खासे होते हैं तो आप इस रेंज में भी जो मोबाइल पर्चेस करते हैं उसके साथ साथ आपको ना उसका ओयास भी देखना चाहिए और गाइस इस वीडियो करके सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने किसी भी प्रेंट के साथ सेयर कर देना और वीडियो में कुछ छोटा सा कमेंट लिग देना वीडियो के बारे में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैक्स वाचिंग प्लीज